इस वीडियो में हम लोग कंप्यूटर के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ेंगे। उससे पहले कुछ बातों की जानकारी लेते हैं। हम सभी जानते हैं कि मनुष्य अपनी डे टू डे लाइफ को और बेहतर बनाने के लिए हमेशा कुछ न कुछ बदलाव लाते रहता है। ऐसा ही एक फील्ड कंप्यूटर और इसके टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है। कंप्यूटर और इसकी एडवांस टेक्नोलॉजी के कारण ये हमें डे टू डे लाइफ में कई प्रकार से हमें मदद करता है। आगे एक कंप्यूटर का एक डेफिनेशन है, उसे हम लोग पढ़ते हैं। A computer is called as an electronic device that converts raw data into meaningful information. It has many unique features because of which it is being applied in many fields to generate different types of solution. Computer एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो रॉ डेटा को मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन में बदल देता है। इसमें बहुत सारे फीचर्स होते हैं जिस कारण से ये कई प्रकार के कामों को करने में हमारी मदद करता है। अब आगे हम लोग कंप्यूटर के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ेंगे। कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि विशेषताएं, वैसी विशेषताएं जिन विशेषताओं के कारण कंप्यूटर कई प्रकार के कामों को करने में मदद करता है। सबसे पहले स्पीड। किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मनुष्य की तुलना में कंप्यूटर काफ़ी तेज़ी से काम करता है। एक मॉडर्न कंप्यूटर एक सेकेंड में लाखों इंस्ट्रक्शंस को प्रोसेस कर सकता है। कंप्यूटर की स्पीड MIPS में मापी जाती है, मिलियन इंस्ट्रक्शंस पर सेकेंड। नेक्स्ट है डिलीजेंस यानी कि परिश्रम। कंप्यूटर कभी थकता नहीं है। कंप्यूटर एक ही तरह के काम को कई घंटे लगातार बिना किसी तनाव के कर सकता है, जब तक कि उसमें कोई टेक्निकल फॉल्ट ना हो। नेक्स्ट वर्सेटिलिटी। आप सभी जानते हैं कि कंप्यूटर कई जगहों पर काम करता है, जैसे स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल, दुकान। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हर जगहों पर कंप्यूटर अलग-अलग प्रकार के होते हैं। एक ही कंप्यूटर होता है जो अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग प्रकार के कामों को करता है। कंप्यूटर कई प्रकार के कामों को करता है और इन कामों को करने के लिए कई प्रकार के मीडिया का भी यूज करता है, जैसे ऑडियो, वीडियो, टेक्स्ट। वर्सेटिलिटी यानी विभिन्न प्रकार के कामों को करने में सक्षम। नेक्स्ट है एक्यूरेसी। कंप्यूटर एक एक्यूरेट मशीन होता है। कंप्यूटर कभी गलती नहीं करता है और हमेशा हमारे इंस्ट्रक्शंस के आधार पर ही काम करता है। हम जैसा इंस्ट्रक्शंस देते हैं कंप्यूटर उसी को फॉलो करता है और उसका रिजल्ट देता है। मॉडर्न कंप्यूटर में डिटेक्शन टेक्निक भी होती है, जिसकी सहायता से कंप्यूटर गलती को डिटेक्ट भी करता है और उसको आसानी से सही भी कर देता है। नेक्स्ट है हाई स्टोरेज कैपेसिटी। कंप्यूटर के पास काफ़ी बड़ा मेमोरी स्पेस होता है, जिसमें बहुत सारे डेटा को हम लोग स्टोर करके रख सकते हैं ताकि हम उसे फ्यूचर में यूज़ कर सकें। नेक्स्ट है सेक्रेसी। इसका मतलब कंप्यूटर को हम लोग एक सेफ वॉल्ट की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। हम अपने किसी फाइल, फोल्डर, डॉक्यूमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहें तो हम उसको प्रोटेक्ट करके रख सकते हैं, ताकि वैसे यूज़र जिन यूज़र को हम परमिशन ना दें वो उसको ना देख सके।
कैलकुलेटिव, कंप्यूटर की सहायता से हम लोग बहुत ही कठिन प्रश्न को भी सॉल्व कर सकते हैं, चाहे वो अर्थमेटिकल हो या लॉजिकल हो। अभी हम लोगों ने कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ा है, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले स्पीड, कंप्यूटर जो है हमारे कामों को काफ़ी तेज़ी से करता है। डिलीजेंस, यानी कि कंप्यूटर कभी थकता नहीं है, वो एक ही तरह के कामों को कई घंटों तक लगातार कर सकता है। वर्सैटिलिटी, कंप्यूटर विभिन्न प्रकार के मीडिया की सहायता से विभिन्न जगहों पर विभिन्न प्रकार के कामों को करने में सक्षम होता है। एक्यूरेसी, कंप्यूटर एक्यूरेट मशीन है, ये हमारे इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग हमें रिजल्ट देता है। हाई स्टोरेज कैपेसिटी, कंप्यूटर के पास काफ़ी बड़ा स्टोरेज कैपेसिटी है जिसमें कि बहुत सारे फाइल को, डॉक्यूमेंट को स्टोर कर सकते हैं। सेक्रेसी, यानी कि कंप्यूटर में हम कुछ फाइल को, इम्पोर्टेंट फाइल को हम लोग सिक्योर भी कर सकते हैं ताकि कोई दूसरे यूज़र्स उसको ना देख लें। कैलकुलेटिव, कंप्यूटर की सहायता से हम लोग बहुत ही कठिन प्रश्न को भी सॉल्व कर सकते हैं। अभी हम लोगों ने कुछ पॉइंट पढ़े, उसका रिवीजन भी किया और इससे पहले कंप्यूटर का एक डेफिनेशन हम लोग पढ़े थे। उस डेफिनेशन को मैं फिर से दोहराता हूँ कि कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो रॉ डेटा को मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन में बदल देता है, ये हमने पढ़ा था। उसके बाद हमने कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ा, कुछ विशेषताएं पढ़ी कंप्यूटर की। अब इन सभी को मिला करके कंप्यूटर को, कंप्यूटर का एक अलग डेफिनेशन बनता है, उसको हम लोग अभी पढ़ेंगे। An electronic device which processes a set of raw data to convert it into meaningful and useful information with high speed and accuracy and can store huge volume of information in small space for future use. फिर से, an electronic device which processes a set of raw data, एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो रॉ डेटा को प्रोसेस करे, to convert it into meaningful and useful information, process करके मीनिंगफुल और यूजफुल इंफॉर्मेशन में बदले, विथ हाई स्पीड, तेजी से, एंड एक्यूरेसी, सही सही, and can store huge volume of information, और बहुत ही बड़े इंफॉर्मेशन को स्टोर करे, इन स्मॉल स्पेस, छोटी जगहों पर, फॉर फ्यूचर यूज, भविष्य के लिए। यानी कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिस डिवाइस की मदद से, यानी कि कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो हमारे रॉ डेटा को काफ़ी तेज़ी से सही सही मीनिंगफुल और यूज़फुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट कर देता है और बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेशन को काफ़ी छोटी जगहों पर सेव करके रखता है ताकि हम उसे फ्यूचर में यूज़ कर सकें। तो अभी हम लोगों ने कंप्यूटर की कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ा और कंप्यूटर के डेफिनेशन को जाना। अगले वीडियो में हम लोग कंप्यूटर के वर्किंग स्टेज के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।